Vlog me music kaise dale. फ्रेंड्स, बहुत से लोगों की यह सवाल है कि सर हमारा ब्लॉग वीडियो जब बनाते हैं तो उसमें हम बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना चाहते हैं, कैसे लगाएं, किस तरीके से लगाएं, यानी कैसे अपने ब्लॉग में म्यूजिक डालें। तो आज हम आपको इस वीडियो में बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूं और सही तरीका क्या है वही बताऊंगा, क्योंकि बहुत से लोग बताते हैं लेकिन सही तरीका नहीं बताते हैं फ्रेंड। तो आज हम आपको जो सही तरीका है म्यूजिक लगाने का वो हम आपको बताएंगे, ताकि आपके ब्लॉग में जो म्यूजिक है काफ़ी अच्छा लगे और देखने वालों को मतलब देखे तो देखते रहें, ठीक है। तो चलिए हम इस वीडियो को बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आप अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड देखिए, आप अपना ब्लॉग वीडियो बनाते हैं तो किसी न किसी जो एडिटर, वीडियो एडिटर ऐप होता है तो उससे अपनी वीडियो को एडिट करते होंगे। तो फ्रेंड्स आपको अपने फ़ोन में काइनमास्टर ऐप अगर इंस्टॉल किए हैं तो इंस्टॉल रखिएगा, ठीक है। अगर नहीं है तो आपको प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर में आने के बाद से फ्रेंड काइनमास्टर सर्च करना है और इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है, ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब से अगर नए इंस्टॉल करेंगे तो कुछ परमिशन मांगा जाएगा, उसे अलाउ कर देना है और फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आपको 69 का जो रेशियो है फर्स्ट वाला, इस पर क्लिक कर लेना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, अब आपकी फोल्डर जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपकी वीडियो, फोटो सारा कुछ यहाँ पे दिखने लगेगा। तो आपको करना क्या है, जहाँ पे भी आपने अपनी ब्लॉग वीडियो शूट करके रखा है उस वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैं वीडियो में जाता हूँ और यहाँ पे ये हमारा वीडियो है, ठीक है। इस वीडियो को हमने सेलेक्ट कर लिया। मान लीजिए हमारा ब्लॉग है, मैंने तो ये टेक वीडियो बनाया है, लेकिन मान लीजिए हमारा ब्लॉग वीडियो है, ठीक है। इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद से फ्रेंड्स आपको यहाँ से इंटू चिन्ह पे क्लिक कर देना और यहाँ पे आपकी वीडियो जो है आ जाएगी। देख सकते हैं हमारी वीडियो यहाँ पे आ गई। तो फ्रेंड्स इसमें म्यूजिक कैसे लगाएं, जैसे कि देखिए यहाँ पे म्यूजिक लगाने का सही तरीका क्या है मैं आपको वो बताने वाला हूँ। बहुत से सिचुएशन में ऐसा होता है फ्रेंड्स कि हम कई किसी रास्ते का जाते हुए रास्ते का सीन रिकॉर्ड करते हैं तो रास्ते वाले सीन पे हम म्यूजिक लगाना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं वो वीडियो क्लिप देख रहा हूँ, इस हमारे फ़ोन में अगर है तो मैं ऐड करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देखते रहिए, बस ध्यान से देखते रहिए, मैं आपको पूरी डिटेल के साथ बताऊँगा। मीडिया पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारे वीडियो में कुछ उस टाइप का वीडियो है, तो यहाँ से मैं वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो उस टाइप का वीडियो नहीं दिख रहा है, बट मैं आपको इसी में समझा दे रहा हूँ कैसे आपको करना है। देखिए हमारा वीडियो है, जैसे मान लीजिए इतना दूर हम यहाँ से यहाँ तक हमारा वीडियो चला, ठीक है। तो इस वीडियो में ये रास्ते का सीन है, तो आपको करना क्या है, सिंपली इस पे अपने वीडियो पे क्लिक करना है, ठीक है।
अपने video पे क्लिक कर लेना है, इसको मैं कट कर लेता हूँ यहाँ पे ताकि आपको समझा सकूँ अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करके इसको कट कर लिया, कैंची पे क्लिक किया, ट्रिम कर दिया, ठीक है, ओके कर देंगे। अब ये हमारा रास्ते वाला सीन हो गया, ठीक है। और इसमें हमने बोला है ये हमारा सीन है, ठीक है, रास्ते का सीन नहीं जिसमें हम मतलब बोले हैं, ठीक है, वो वाला है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये रास्ता वाला है, तो यहाँ पे हम music लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे, तो आपको ऑडियो पे क्लिक करना है, ठीक है। ऑडियो पे क्लिक करेंगे फ्रेंड तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है, यहाँ पे फोल्डर्स लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे जहाँ पे भी आप अपनी music रखे हैं, बैकग्राउंड music जहाँ पे भी रखे हैं, वो फोल्डर आपको यहाँ पे देख लेना है कि इस फोल्डर में हम रखे हैं, वहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब फ्रेंड्स एक बात और बता दूँ कि आप जो भी music यूज करें बिना कॉपीराइट वाला ही यूज करें, ठीक है, ताकि आगे चल के आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बिना कॉपीराइट वाला music रखे हैं, तो यहाँ पे फॉन्ट में जाता हूँ, फॉन्ट नाम का फोल्डर है, इसमें हम रखे हैं, तो यहाँ से एक music सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो देखिए मैं इस music को, फिल नाम का है, इस music को हम सेलेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप प्ले करके पहले सुन सकते हैं, ठीक है, कि कौन सा music आपको लगाना है। और सुनने के बाद से अगर वो वो लगाना चाहते हैं तो प्लस पे क्लिक कर देंगे तो music आपके video के नीचे आ जाएगा। सिंपली आपको इंटू वाले चिन्ह पे यहाँ पे क्लिक करके बैक आ जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे music जो है आपकी video में प्ले हो गई, देखिए ये।
हेलो फ्रेंड्स, आज की video में
देखिए मैं इसका साउंड जो है कम कर दे रहा हूँ, ठीक है, या म्यूट कर दे रहा हूँ, ताकि देखिए म्यूट कर दे रहा हूँ अपने video का साउंड, ठीक है। ये जैसे मान लीजिए कि रास्ता है, जितना हम ये बोले हैं तो इसमें रास्ते का सीन रिकॉर्ड किए हैं तो उतना हम ये music लगा लेंगे, ठीक है। तो अब करेंगे क्या फ्रेंड्स कि जब हमारा music ख़त्म होगा, यानी रास्ता जब ख़त्म हो जाएगा, फिर हम बोलना स्टार्ट किए उसमें अपना फेस दिखा के, तो वहाँ से हम करेंगे क्या, इस music पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ये वाला ऑप्शन दिखेगा, इसे देख सकते हैं, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ से आप चाहें तो music को, यहाँ दो तरीका है फ्रेंड्स music लगाने का। आप चाहें तो music को यहाँ से जब आपका फेस दिखे तो वहाँ पे music का जो वैल्यू में बहुत कम कर सकते हैं, या फिर आप वहाँ music को हटाना चाहते हैं कि साफ music हट जाए तो आप यहाँ पे कट भी कर सकते हैं। तो मैं दोनों तरीका आपको बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे पहला ये तरीका है कि जिसमें आपका music भी बजेगा, आपका भी साउंड आएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो साउंड है पूरा फुल रहेगा और जब आप बोलने लगेंगे तो वहाँ पे music बहुत स्लो सुनाई देगा, ठीक है। तो ये वाला तरीका है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे जब क्लिक करेंगे इस पर तो ये लाल बिंदु दिखेगा। अब जस्ट इसके आगे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और फिर आपको इस पर क्लिक कर देना है। देखिए थोड़ा सा आगे करेंगे तो यहाँ पे आपको एक और यहाँ पे दिख जाएगा। देखिए एक और लाल बिंदु आपको दिख गया। अब आपको करना क्या है, इस लाल बिंदु को रखना है उसी पे सेलेक्ट करके इसे टेन या टेन पे कर देना है लगभग, ठीक है। और फिर स्क्रॉल करना है और जहाँ तक आप बोले हैं वहाँ तक आपको टेन पे कर लेना है, ठीक है। यहाँ तक कर दिया, ठीक है। अब फिर आगे से मान लीजिए रास्ते के सीन है या सिनेमैटिक को सीन है तो मैं थोड़ा सा आगे करूँगा, ठीक है। और फिर क्या करूँगा, ऊपर करूँगा इसे, ठीक है। तो इसे हंड्रेड कर देंगे, ठीक है, ओके कर देंगे। अब प्ले करके सुनाता हूँ यहाँ से।
इसकी साउंड में नॉइज़ आता है कि नहीं आता है, क्योंकि बहुत से लोगों की मन में सवाल है।
तो आप तो आप सुन सकते हैं कि ये जो music है फ्रेंड्स यहाँ पे पूरा तेज़ है, क्योंकि ये रास्ते वाला सीन है, तो यहाँ पे पूरा music मतलब music ही सुनाई दे रहा है। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो music है थोड़ा कम हो गया, बहुत मतलब कम हो गया, थोड़ा सा सुनाई देगा।
आता है कि नहीं आता है, क्योंकि बहुत से लोगों की मन में सवाल है। तो आज इस सवाल का जवाब
देख सकते हैं बहुत कम सुनाई दे रहा है। अगर आपको लगे कि music ज़्यादा कम हो गया है तो आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये रेड वाला जो चिन्ह है, ये, ये पॉइंट है, आपको दिख जाएगा, उस पर क्लिक करके रखना है और इसे इंक्रीज कर सकते हैं। जैसे कि 42 कर देते हैं, मतलब लगे आपको कि हाँ ज़्यादा कम हो चुका है तो आप बढ़ा सकते हैं, नहीं कि मैं जितना बताया उतना ही कर सकते हैं, आपको अपने video के अनुसार कर लेना है, ठीक है। तो मैं ये ट्रिक है जो बता दे रहा हूँ।
इसकी साउंड में नॉइज़ आता है कि नहीं आता है, क्योंकि बहुत से लोगों की मन में सवाल है।
सो देख सकते हैं ये पहला तरीका है। इस तरीके से बैकग्राउंड music डाला जाता है अपने vlog video में, ठीक है। यानी vlog में बैकग्राउंड music ऐसे ही डाला जाता है। तो ये तो हो गया पहला तरीका, ठीक है। इस तरीके से आप जहाँ पे भी रोड का सीन है, और जो दूसरा तरीका है फ्रेंड्स, वो तरीका यह है कि जहाँ मान लीजिए ये रोड का ये हमारा सीन है, ये पार्ट, ये जो फर्स्ट वाला पार्ट दिख रहा है ये रोड का सीन है, और यहाँ पे सिर्फ music लगाना चाहते हैं, यानी जहाँ जहाँ सिनेमैटिक लुक है वहाँ पे music लगाना चाहते हैं, और जहाँ पे बोले हैं वहाँ पे नहीं लगाना चाहते हैं। तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको जितना आपका सिनेमैटिक लुक है उस पर अपनी लास्ट पोजीशन पर जाना है, ठीक है। उस पर क्लिक करना है और उसके लास्ट पोजीशन पे आ जाना है और फिर music पे क्लिक करना है, ठीक है। और music पे क्लिक करने के बाद से फ्रेंड्स आपको ऊपर क्लिक कर, ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे कैंची के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे तीसरे वाले नंबर पे क्लिक करके अब देख सकते हैं ये हमारा music जो है कट हो गया है। जैसे ही तीसरे वाले नंबर पे क्लिक किया कट हो गया, ओके कर देंगे। देख सकते हैं हमारा music इतना ही कट हो गया। अब जहाँ तक हमको नहीं music लगाना है वहाँ तक ले जाएंगे। जैसे मान लीजिए इतना हमको music अब नहीं लगाना है, इसके आगे हम बोले हैं खुद, तो इसमें music लगाना नहीं चाहता हूँ। तो आप करेंगे क्या, स्क्रॉल करेंगे ऊपर की तरफ, कैंची पे क्लिक करेंगे, तीसरे वाले नंबर पे क्लिक करके इस music को डिलीट कर देंगे यहाँ से। देख सकते हैं ये डिलीट हो गया। तो अब इतना ही बजेगा, आगे हमारा बोला हुआ सिर्फ सुनाई देगा।
इसकी साउंड में नॉइज़ आता है कि नहीं आता है, क्योंकि बहुत।
सो देख सकते हैं ये दूसरा तरीका है, इस तरीके से भी लगा सकते हैं। तो यानी हमारे कहने का मतलब है ये है फ्रेंड कि जहाँ पे भी आपका सिनेमेटिक जो भी आप मतलब जिस video में आप चाहते हैं कि music लगे तो वहाँ पे music रख सकते हैं, और जिस तरीके से हमने काट के निकाल दिया, जहाँ पे music नहीं लगाना चाहते हैं वहाँ से हमने काट के निकाल दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप music लगा सकते हैं, अपने ब्लॉग में डाल सकते हैं music, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आई हो, और video पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात बता दूँ, अगर यहाँ पे music लग जाए आपका पूरा video में, जिस तरीके से बताया फ्रेंड्स उसी तरीके से लगाना है। और music लगने के बाद से फ्रेंड्स आपको करना क्या है, सिंपली आपको शेयर पे क्लिक करना है और अपनी video को यहाँ पे सेव पे क्लिक करके सेव कर लेना है। तो video पसंद है फ्रेंड्स तो video को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।